हम अपनी लाइफ के निर्णय खुद नहीं लेते, हम अपनी ज़िंदगी के डिसीजन खुद नहीं लेते हैं। हाँ जी दोस्तों, ये जो निर्णय है, डिसीजन है ना, ये हमारी बुद्धि लेती है और ये सब डिसाइड होता है हमारे कर्मों के आधार पर कि हमने किस तरीके के कर्म किए होते हैं। हाय एवरीवन, मैं Lucky Lovey Mom आपका वेलकम करती हूँ आपके ही चैनल में। कहिए दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बहुत बढ़िया होंगे, खुश होंगे और हमेशा खुशी रहेगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। हमेशा की तरह वीडियो आपके लिए मोटिवेशनल और बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो एंड तक बनी रहिएगा दोस्तों वीडियो में। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी के बहुत सारे निर्णय हमने ऐसे ले लिए होते हैं जिसके लिए हमें आज सोचना पड़ रहा है, पछताना पड़ रहा है कि हमने ऐसे निर्णय लिए तो लिए क्यों, हम तो ऐसे नहीं थे, कैसे हमारी बुद्धि ने साथ नहीं दिया, आखिर कैसे मैंने ये फैसला कर लिया कि मुझे ये काम करना है या मुझे इस फील्ड में जाना है या मैंने किसी के साथ ऐसा व्यवहार कर कैसे दिया, है ना। ऐसा होता है ना नॉर्मली। नॉर्मली दोस्तों सबके साथ ऐसा ही होता है। हमें करना कुछ और होता है और हम कर कुछ और जाते हैं, बोलना हमें कुछ और होता है और हम बोल कुछ और जाते हैं, ऐसा होता है दोस्तों। लेकिन हमने कभी जानने की कोशिश की है कि ऐसा होता है तो क्यों होता है? हाँ जी दोस्तों, ये होता है हमारे कर्मों के अनुसार कि हमने कैसे कर्म किए होते हैं। जो हमारे कर्म है ना, ये हमारी बुद्धि को फेर के रख देती है। जब हम कोई निर्णय लेते हैं या डिसीजन लेते हैं या हम कुछ बहुत गहरी बात कहीं पर कर रहे होते हैं, है ना, और वहां पर हमें बोलना कुछ और होता है, बोलकर कुछ और आ जाते हैं और घर पर आकर हम ये सोचते हैं, फील होता है ना कभी-कभी कि भाई मुझे तो ये चीज़ तो कहनी नहीं थी, पता नहीं मैं कैसे कह के आ गया, पता नहीं कैसे मेरे मुंह से निकल गई। तो दोस्तों हमारे जो कर्म है ना, हमने ऐसे किए होते हैं कि ये सब चीज़ें हमारी लाइफ में हो रही होती हैं और हमें नहीं पता होता कि आखिर ये सब लाइफ में हो क्यों रहा। जब आपको पता लग जाए ना कि हमारी जिंदगी में सब कुछ कर्मों का खेल है, गोल गोल हमारे कर्म घूम रहे हैं और घूमकर हमारे पास ही वापस आएंगे, तो फिर हमें क्या करना चाहिए दोस्तों? जब आपको समझ में आ जाए, जब आपको ज्ञान हो जाए, जब आपकी बुद्धि जागृत हो जाए, यानी कि आप सोचने लगो, इन चीजों को समझने लगो, तो उसी दिन से, उसी पल से अच्छे कर्म करना स्टार्ट कर देना चाहिए। अब आप कहोगे कि हमने कौन से बुरे कर्म किए हैं, हम तो अच्छे ही करते आ रहे हैं। दोस्तों हम बहुत सारे जाने अनजाने में ऐसे कर्म कर देते हैं ना कि हमें खुद नहीं पता होता कि हमने किससे कब क्या कहा, किस हमारी किस बात से कब किसका दिल दुखा, है ना। किसी को पत्थर मारना या किसी को चांटा मारना, किसी को पीटना, जब हम जब ऐसी चीजें करते हैं तो वही कर्म बुरा नहीं होता है, वो तो आपको दिख रहा है कि आप कर रहे हो, है ना, उसको चोट लग रही है, उसको लगी है, वो रो रहा है, मतलब आपको सब कुछ दिख रहा है कि आपने ऐसा किया है या होते हुए आप देख रहे हो। में कुछ कर्म हम ऐसे कर जाते हैं जो कि हमारी बुद्धि करवा देती है, वो भी कर्म से, कि किसी को इमोशनली हर्ट करना, किसी को दुख दे देना, किसी को इतना परेशान कर देना अपनी बातों से कि वो अंदर से मतलब दिल से रोए। और जब कोई इंसान दिल से रोता है ना तो उसके जो आंसू होते हैं ना वो बहुत कुछ कह जाते हैं। जब कोई इंसान दुखी होता है और जब जिस वजह से वो दुखी होता है और उस समय वो कुछ कहता है ना, तो वो बन जाते हैं हमारे कर्म, है ना, वो बन जाते हैं हमारे कर्म, वो एकत्रित होने लगते हैं हमारी साइड में। और हमारी वजह से जिसके चेहरे पर खुशी आई है, हमारी वजह से जिसकी Life में हैप्पीनेस आई है, वो खुश है और वो दुआ दे रहा है, तो वो भी हमारे कर्म में आ रहा है, लेकिन वो जा रहा है हमारी हमारे लिए दुआ के रूप में इकट्ठा होता जा रहा है। यानी कि जब हमारी Life में प्रॉब्लम आती है ना, तो हम कहते हैं ना कि भगवान हमारी रक्षा करना, हमने कभी भी अच्छे कर्म किए हों तो हमें इस मुसीबत से निकाल देना, तो तब आपके वो कर्म काम आते हैं। जब हमने जाने अनजाने किसी की मदद की होती है, किसी को खुशियां दी होती हैं, कोई हमारी वजह से खुश होता है, तो जब वो हमारे लिए दुआ करता है, हमारे लिए विश मांगता है, हमारे लिए प्रार्थना करता है, तो वो हमारे होते हैं वो कर्म जिसकी वजह से हम उस जो प्रॉब्लम वाली समय है, जो कठिनाई वाला समय है, उसको हम पार कर जाते हैं। या हमारी Life में कोई प्रॉब्लम आ रही होती है तो वो पॉजिटिव चीज़ें इकट्ठी होके हमको दुआएं हमको उस चीज़ से बाहर निकालती हैं। तो जब आपको पता लग जाए ना कि आपके कर्म आपके कर्म आपके दुख का कारण बन रहे हैं, आपके कर्मों की वजह से आप परेशान हो, तो उसी दिन से समझ लीजिए कि आपको अपने कर्मों की तरफ ध्यान देने की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस बात को ना दोस्तों कोई समझता नहीं है और समझने की कोशिश भी नहीं करता। बस ये कहते रहते हैं कि हम बहुत दुखी हैं, हम बीमार हैं, हम परेशान हैं, हम तो किसी का बुरा करते ही नहीं है। और वो जाने अनजाने इतना बुरा करते हैं, इतना वाणी से उल्टा सीधा बोल जाते हैं जिसका कोई मतलब ही नहीं होता उनको। उनका काम है सिर्फ बोलना, उससे कोई मतलब नहीं है उनको। गली से कोई निकल रहा है, है ना, किसी ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, कोई कैसा दिख रहा है, कैसा नहीं दिख रहा है, फिर भी लोग बात करना स्टार्ट कर देते हैं कि वो देखो ऐसे जा रही है या जा रहा है, कैसा दिख रहा है, देखने में तो बिल्कुल भी अजीब सा है, पता नहीं इसके घर में क्या है। आपको कोई मतलब है उससे? नहीं है ना। लेकिन फिर भी हम लोग बात करते हैं, फिर भी उसके बारे में पीछे से बात करते हैं, तो वो क्या बन रहा है? वो हमारा कर्म ही तो बन रहा है। हम क्या अच्छे कर्म कर रहे हैं? और आप बोलोगे ये तो कोई बुरा कर्म थोड़ी ना, किसी की बुरा करना। दोस्तों जो घड़ा है ना वो बूंद बूंद से ही भरता है, है ना। ऐसा तो है नहीं कि आप एक ही दिन में बहुत महान काम कर दोगे, बहुत सारा उपकार कर दोगे, फिर आपको वो सब एक साथ इस्तेमाल हो जाएगा। ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे जो कर्म है ना वो बूंद बूंद करके हमारी तिजोरी में इकट्ठे होते रहते हैं। तभी तो कहते हैं कि पैसा तो लोग बहुत कमा लेते हैं, कि क्या आपने अपने अच्छे कर्म कमाए हैं, क्या आपने ऐसी चीजें Life में की हैं जिसकी वजह से आपको दुआ मिले। लोग क्यों क्यों इतने परोपकारी के काम करते हैं, क्यों भूखों को खाना खिलाते हैं, क्यों इतने दान वगैरह करते हैं? क्योंकि वो जानते हैं इस चीज को कि हमने ऐसे कर्म किए हैं, अब हमें ये करना पड़ेगा, हमें दुआओं की दुआओं की जरूरत है। तो पैसों का तो सभी को पता है कि हम पैसा कमाएंगे, जमा करेंगे या ये करेंगे वो करेंगे, हमारा पैसा दुगना होगा, हमारे बहुत सारी खुशियां मिलेंगी, इससे हमारी लाइफ बेहतर होगी, हम जिंदगी में बहुत खुश रहेंगे। लेकिन कर्म कोई नहीं कम, कमाना चाहता है ना। सबको लगता है कि जो हम अपनी जिंदगी जी रहे हैं, जो सब कर रहे हैं, है ना, यही हमारे कर्म है। लेकिन दोस्तों कर्म का अलग ही एक मैथ चलता है, अलग ही एक हिसाब किताब चलता है। जाने अनजाने की हुई किसी की मदद, जाने अनजाने जब हम किसी को खुशी पहुंचा देते हैं और जब वहां से वो दुआ निकलती है, वो हमारे अकाउंट में जमा हो जाती है, हमारे कर्मों के हिसाब में, हमारी अच्छी दुआओं के रूप में इकट्ठा हो जाता है, है ना। देखिए दोस्तों, ये चीजें ना सुनने में आपको बड़ी ही अजीब लग रही होंगी, छोटी लग रही होंगी, है ना। आपने सुनी भी होंगी, सुनते रहते होंगे कि कर्म अच्छे करो, कर्म बहुत काम आते हैं, कर्म अच्छे करोगे तो उसका योग बनता है, फिर योग बन के हमको चीजें मिलती हैं। तो दोस्तों ये है तो छोटी बात, लेकिन आपने ये नहीं देखा कि जिंदगी में जब हम परेशान होते हैं तब हम भगवान से कहते हैं, भगवान अगर हमने अच्छे कर्म किए हैं तो हमारी Life में ये हो जाए, वो हो जाए, इतनी इस, इस परेशानी से हम निकल जाएं। तो कर्म तो आपको ही करने पड़ेंगे ना। तो कर्म तो ऐसा तो है नहीं कि एक दिन में आप सारी चीजें अच्छे अच्छे काम कर लोगे और आपको उस चीज का रिजल्ट मिल जाएगा। धीरे धीरे तो सब चीजें होंगी ना। आज आपने अच्छा काम किया, उसका रिजल्ट आपको हो सकता है एक साल बाद मिले, हो सकता है दो साल बाद मिले, हो सकता है बीस साल बाद मिले, लेकिन मिलेगा जरूर। हमारे कर्म दोस्तों कहीं नहीं जाते, अच्छे कर्मों का फल हमको जरूर से मिलता है। ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपने Life में अच्छे कर्म कर रहे हो तो आपको उसका फल जरूर से मिलेगा। आप जैसे भी कर्म कर रहे हो वही चीज आपको लौट कर मिलेगी, हंड्रेड वन परसेंट। भगवान के यहाँ पर देर होती है, अंधेर नहीं होती। उनके पास सबका हिसाब होता है कि कौन कैसे कर्म कर रहा है, कौन कैसे कर्म नहीं कर रहा है। देखिए दोस्तों, हम लोग ना इस चीज को बहुत हल्के में ले लेते हैं कि हमने उसको इतनी सी बात तो बोली थी, इतना परेशान होने वाली क्या बात है, मैंने बस ये तो बोला था कि आज थोड़ा सा अच्छे नहीं लग रहे हो। लेकिन दोस्तों आपने तो सिर्फ इतना बोला कि आज अच्छे नहीं लग रहे हो, है ना। लेकिन कोई कितना अच्छे से तैयार होकर घर से बाहर आया, उसने तो आपसे नहीं पूछा था ना। अगर पूछा भी होता तो आप ये बोल देते कि हाँ अच्छे लग रहे हो, ठीक है, थोड़ी खुशी हो जाती। भले खुद ही अपने आप को सोचे कि हाँ मैं अच्छा हूँ या बुरा हूँ, लेकिन आपने तो अपनी तरफ से अच्छे कर्म करने थे ना। आपने तो ये बोल रहा था नहीं आप अच्छे लग रहे हो। हमारे कर्म है ना वो धीरे धीरे इकट्ठे होने लगते हैं और जब हमें जरूरत पड़ती है, जब हमारी Life में प्रॉब्लम आती है, तो वो हमारे कवच के रूप में हमें उस चीज से बाहर निकाल लेते हैं। यानी कि ये हमारे द्वारा किए गए कर्म इकट्ठे होने लगते हैं और जब हमें ज़रूरत पड़ती है, यानी कि हमारी ज़िंदगी में जब परेशानी आती है, हम मुसीबत में होते हैं, हम दुआएं मांग रहे होते हैं, है ना, प्रार्थना कर रहे होते हैं, तो उस समय हमारे द्वारा किए गए कर्म एकत्रित होकर उनका योग हमको मिलता है और हम उस परेशानी से बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों जब आपको समझ में आ जाए, जब आपको ज्ञान हो जाए कि सब कुछ कर्मों का खेल है इस दुनिया में, तो क्यों ना हम अपने कर्म अच्छे कर लें।
हम अपनी सोच बदल लें, हमारी सोच, हमारे कर्म सब कुछ इकट्ठा होकर हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ाते हैं, एक अच्छा रास्ता दिखाते हैं। दोस्तों, ज़िंदगी बहुत बहुत अनमोल होती है। इसको केवल ये दूसरों की आलोचना करने में, कंपैरिजन करने में, निगेटिव बोलने में मुझे नहीं लगता कि हमको व्यर्थ करनी चाहिए। भगवान को thank you बोलते रहिए हर चीज़ के लिए, जब भी आपको समझ आ जाए। समझ का भी अपना अपना टाइम होता है, यानी कि अब देखिए ये जो मेरी वीडियो है, जिन लोगों के पास आज गई होगी या स्क्रीन पर आई होगी स्क्रॉल करते समय, तो उनका समय आ गया है कि हाँ, हमको अब अपनी Life में बेहतर बनना है, हमको अपनी Life में अच्छे कर्म करने हैं। उससे पहले हो सकता है आपको बहुत सारी वीडियोस आई हों, है ना। आप देखिए फ़ोन तो सभी चलाते हैं, बहुत सारी वीडियो आपको नजर आई हो, आपने क्लिक नहीं की हो, लेकिन मेरी वीडियो आपके सामने आई, आपने क्लिक कर दी, it means कि आप अपनी Life में बेहतर करना चाहते हैं, it means कि आप अपनी Life को और अच्छा बनाना चाहते हैं, अच्छे कर्म करना चाहते हैं, आपका समय आ गया है, है ना। तो ये चीजें ना पहले से सब चीजें डिसाइडेड होती है हमारी Life में कि कब क्या होने वाला है, कब क्या नहीं होने वाला है। ये सब कुछ हमारे कर्मों पर डिपेंड करता है कि हमने कैसे कर्म कर कर आए हैं और क्या हम भोग रहे हैं। हम जितनी भी परेशानी भोगते हैं, जितने भी हमारे शारीरिक दुख होते हैं, कष्ट होते हैं, जितनी भी हमारी Life में परेशानी आती है, सब की सब हमारे कर्मों की वजह से आती हैं। हमने जाने अनजाने कभी ना कभी किसी को दुख दिया होता है, है ना। और हमें लगता है कि हमने तो बिल्कुल, हमारी जो जीवन है ना बिल्कुल श्वेत है, यानी कि बिल्कुल ब्लैंक है, श्वेत है, क्लीन चिट है, हमने कभी किसी को दुख नहीं दिया। तो दुख देना, जैसे मैंने आपको पता है, किसी को मारना, किसी को चोट पहुंचाना ही नहीं होता, ये वाणी होती है ना जीव, इससे भी हम बहुत दुख दे देते हैं। ये तो ये तो चांटे से भी खतरनाक चोट होती है जो हम बोलते हैं लोगों को, जो कि एकदम लोगों को डिप्रेशन में डाल देती है। इससे इससे तो लोग अपनी जीवन के अंत तक पहुंच जाते हैं इसकी वजह से, अपनी जीवन लीला को खत्म करने की भी सोच लेते हैं अगर हम किसी को इतना, किसी को डिप्रेस कर दें अपनी बातों से। बोलते हैं ना, जो हम अपने मुंह से बोल रहे हैं, किसी को वाणी से दुख पहुंचा रहे हैं, ये तो सबसे बड़ा दुख होता है। और जो इसका जो हिसाब होता है ना, तो भगवान एकदम सूद सहित लेता है बहुत अच्छे तरीके से। तो इसीलिए सोच समझ कर अपनी वाणी का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आगे की जिंदगी आपकी बेहतर हो, आपका जो बैंक बैलेंस में अच्छे कर्म इकट्ठे हो जाएं, एकत्रित हो जाएं, जो कि आपको आगे काम आए, है ना। अच्छे कर्म करते चलिए, जहां से आपको समझ आ जाए, बिना भगवान की मर्जी के, बिना भगवान के चाहे आप कोई भी काम कर ही नहीं सकते हैं। भगवान ने चाहा है कि आपको आज से इस राह पे चलना है या आपको इस क्षेत्र में जाना है, आपका समय अब आ गया है, तभी हम उस चीज में जाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि फालतू की टेंशन लेना, फालतू का सोचना सब कुछ बेकार है, सच्ची में सब कुछ बेकार है। सिर्फ और सिर्फ कर्म अच्छे रखिए, क्योंकि जब कर्मों का ही खेल है सारा, हमें कर्म की वजह से ही आगे लाइफ हमारी बेहतर होगी, कर्म की वजह से ही हमारा आज अच्छा होगा, कर्म की वजह से ही हम खुशियां जो हमें मिलेंगी, कर्म की वजह से ही सब कुछ होगा हमारी Life में। तो क्यों ना हम अपने कर्मों को अच्छा कर लें, है ना। तो चीजें जो होती है ना, वो कुछ भी हमारे अनुसार होता ही नहीं है Life में, सब कर्मों का खेल होता है। और इसको समझते, इसको समझने के लिए लोग पता नहीं कहाँ कहाँ जाते हैं कि हमारी जिंदगी में ऐसा क्यों हो रहा है, हम इतने परेशान क्यों हैं, हम इतने दुखी क्यों हैं, हम बीमार क्यों हो रहे हैं, लोग हमसे लड़ाई क्यों कर रहे हैं। कभी ना कभी कहीं ना कहीं ऐसा करके आए, हो सकता है पिछले जन्म में किया हो। मैं तो इन चीजों को मानती हूँ। देखो, जब हमारी Life में परेशानी आती है, प्रॉब्लम्स आती हैं, तो हम यही सोचते हैं कि शायद इस जन्म में तो देखिए जहां तक हमें याद है हमने नहीं किया, लेकिन हो सकता है पिछले जन्म में किया हो। तो जब आपको समझ आ गई ना कि हमने पिछले जन्म में कुछ ऐसा करके आए हैं जिसकी वजह से हम आज भोग रहे हैं, तो क्यों ना फिर हम आज से अपने कर्म को अच्छा कर लें आगे के लिए, है ना। तो परेशान होने की तो बिल्कुल जरूरत नहीं है। लोग इतना परेशान होते हैं, शारीरिक शारीरिक इतनी कष्ट होते हैं Life में, उसको लेके अपना आज कल सब कुछ खराब कर लेते हैं। अब शरीर है तो कष्ट तो आएंगे ही आएंगे, है ना। जो जिंदगी है उसमें तो परेशानियां आएंगी ही आएंगी। जिंदगी का नाम सभी देखिए, जिंदगी का नाम क्या है? कष्ट है, और कष्ट हमको भोगने ही है, कर्म जो हम ऐसा कर रहे हैं। तो जब हमें पता लग जाए कि भैया कर्म से ही सब कुछ है, तो क्यों ना हम अच्छे कर्म कर लें। जो हो गया सो हो गया, है ना। अब मेरी वीडियो आपके पास आई है, it means आप चाहते हो कि आपके कर्म अब आगे के अच्छे हों। जाने जाने सबसे गलती हो जाती है, हमसे भी हुई है, तो उसको स्वीकारो, उसको सुधारो। हो सके तो अगर आपने किसी का दिल दुखाया है, सॉरी बोल दो। अपने जाने अनजाने किसी का दिल दुखाया है तो घर बैठे ही हाथ जोड़ के सॉरी बोल दीजिए, क्षमा मांग लीजिए कि भाई जाने अनजाने मैंने किसी का भी दिल दुखाया है, किसी को कष्ट दिया है, तो मैं क्षमा मांगता हूँ। लोगों को पता नहीं क्षमा मांगने क्षमा मांगने में ही बड़ी दिक्कत हो जाती है, नहीं कि कोई सॉरी किसी को बोलना नहीं चाहता। खुश सब रहना चाहते हैं, जिंदगी में आगे सब बढ़ना चाहते हैं, लेकिन कर्म अच्छे नहीं रखना चाहते, जबकि पता है कि सब कुछ कर्म से ही है, सब चीजें आपके पास लौट के आनी है। अब जब से मुझे ये चीज पता लगी है ना, पर्सनली आपको बता रही हूँ कि Karma always back, तो मैं तो बहुत सोच समझ के व्यवहार करती हूँ, बहुत सोच समझ के बोलती हूँ, स्पेशली इस वाणी से, है ना। तारीफ ही निकले किसी की निकले तो बुराई तो किसी की ना निकले, है ना। एक कमेंट आया था कि क्या हमें झूठी तारीफ करनी चाहिए? अरे बिल्कुल कर देनी चाहिए, क्या प्रॉब्लम है झूठी तारीफ करने से? झूठी तारीफ करने से क्या आपका बैंक बैलेंस खाली हो जाएगा? झूठी तारीफ करने से क्या बहुत बड़ी प्रॉपर्टी उधर चली जाएगी या उधर किधर आ जाएगी, क्या हो जाएगा? भाई किसी को खुशी मिल जाएगी, कोई खुश हो जाएगा, कोई मोटिवेट हो जाएगा, तो क्या दिक्कत है? दिक्कत क्या है तारीफ करने से, है ना। तो लोग इतना सोचते हैं तारीफ करने के लिए कि अगर वो सुंदर नहीं दिख रहा तो हम उसको सुंदर क्यों बोल दें। अरे भाई बोल दो ना, क्या दिक्कत है? आप बहुत सुंदर लग रहे हो, स्मार्ट लग रहे हो, आपकी कुछ तो क्वालिटी होगी ना। देखिए सब में कुछ ना कुछ क्वालिटीज होती ही होती हैं। हम हमारा ना हम देखते ही नेगेटिव है, सब में होती है। कोई कुकिंग में अच्छा होता है, कोई खेल में अच्छा होता है, कोई पेंटिंग में, कोई बोलने में, कोई किसी में, कोई किसी में, सब में कुछ ना कुछ होता है। लेकिन पता है हम क्या देखते हैं?
उसने कपड़े ऐसे पहन रखे हैं, उसने हमसे ऐसे बात की, उसने हमसे नमस्ते नहीं की, उसने हम हमारी तरफ देखा नहीं, वो कपड़े कैसे पहनती है, पता नहीं कैसे बोलती है, कैसे चलती है, उसका फेस ऐसा हो रहा है, आंखों के नीचे काले धब्बे। अरे भाई आपको यही नजर आता है क्या? है? जब हम किसी को देखते हैं तो क्या फेस पे ही गुस्से चले जाएंगे क्या? उसके पे फेस पे क्या हो रहा है? ये स्किन है, प्रॉब्लम्स तो होती रहेंगी। अब डेड स्किन में प्रॉब्लम थोड़ी ना होती है, जिंदा है तो झाइयां भी आएंगी, दाग धब्बे भी होंगे, डार्क सर्कल भी होंगे, मुहासे भी होंगे, सब कुछ होगा। तो बोलना जरूरी है क्या किसी को? मत बोलिए, दिल दुखता है, <laughs> दर्द होता है यहाँ पे, और स्पेशली बच्चों को तो मत बोलिए किसी के भी। टीन, टीनेजर में क्या होता है ना भाई, मुहासे निकलते रहते हैं और नॉर्मली हमको भी लोग बोलते थे जब हम छोटे थे ना, जब पिंपल्स होते थे तो हम तो निकलते नहीं थे गली मोहल्ले में, अरे कुछ दिखा लो इनको, किसी डॉक्टर वॉक्टर पर चेहरा सारा खराब हो गया, पता नहीं इनकी शादी कैसे होगी। लोग तो यहाँ तक बोलते थे कि शादी कैसे होगी इसकी, कैसे कोई शादी करेगा, मतलब इसका चेहरा इतना खराब है। मेरे बहुत ज्यादा पिंपल्स है ऐसे ऐसे करके, और अभी भी देखिए कुछ ना कुछ होता ही रहता है स्किन पे ना। तो बोलना जरूरी है क्या किसी को? तो फिर कहते हो कि हमारी Life में प्रॉब्लम कैसे आ रही है, हम इतने दुखी क्यों हैं, हम खुश क्यों नहीं रहते। अरे आपने कुछ ऐसी चीजें कहीं ना कहीं तो बोली होंगी ना। कोई लंबा है तो बोल दिया अरे भाई कितना लंबा है, इसके लिए तो लड़का ही नहीं मिलेगा, अरे ये तो इतनी छोटी है, अरे ये लड़का इतना छोटा है, ये नौकरी कैसे लगेगी इसकी, अरे ये इसका हाथ ऐसा है, ये वैसा है, कपड़े, मतलब क्या है यार, ये छोटी छोटी बातों को क्या नोटिस करना। पूछना है तो पूछिए, जिंदगी में सब बढ़िया, खुश, सौ सब जिंदगी में अच्छा चल रहा है, बाल बच्चे सब बढ़िया, खुश हो ना, ये पूछिए किसी से। और हाँ, अभी मुझे खुशी से याद आया कि जब हमसे कोई पूछे ना कि आपका, आप कैसे हो कैसे नहीं हो, तो हमेशा मुस्कुरा के बोलिएगा बढ़िया, बहुत खुश है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जैसा हम बोलते हैं, जैसा हम सोचते हैं, हमारी Life वैसे ही होती चली जाती है, है ना। कर्मा का तो आपको पूरा क्लियर हो गया कि कर्मा हमेशा वापस आते हैं, तो सोच समझ के व्यवहार कीजिएगा। जब से मुझे कर्मा वाला खेल समझ में आया तो मैंने तो बहुत ही अलर्ट हो गई हूँ, बहुत ही सोच समझ के जो है व्यवहार करती हूँ, किसी का दिल ना दुखे ऐसी बातें करते हैं, है ना। गलत को गलत बोलिए, सही को सही बोलिए। हम ये नहीं कह रहे कि कोई आपका अपमान करे, कोई आपसे उल्टा बोले तो आप बिल्कुल उसकी तारीफ ही करते रहिए। वहां तो देखिए आपको अपना पक्ष रखना पड़ेगा, ऐसा तो है नहीं ना कि आपको कोई कुछ भी बोल जाएगा और आप कुछ नहीं बोलो, बोलोगे, वहां तो आपको करना पड़ेगा। लेकिन जो आपसे कुछ नहीं बोल रहा है, जो केवल जा रहा है, खड़ा है, है ना, ऐसे बच्चे होते हैं, लेडीज होती हैं, बहुत सारे लोग होते हैं Life में जो केवल चल, जा रहे हैं, अपना हमें कोई मतलब नहीं है उनसे, वो ज्यादा बोलते भी नहीं है, हम उनको बोलते हैं जाके। बहुत सारी लेडीज या बहुत सारे लोग ऐसे ही लोगों को ही टारगेट करते हैं जो कि आपको रिप्लाई नहीं करते, क्योंकि आपको पता है कि वो लोग रिप्लाई नहीं करेंगे, और जो लोग आपको रिप्लाई करेंगे ना, उल्टा जवाब देंगे, उनको जाके आप नहीं छेड़ोगे, क्योंकि आपको पता है कि आपको कैसा जवाब मिलेगा वहां से। तो जानबूझकर मत कीजिए और जाने अनजाने अगर गलतियां हो जाए तो माफी मांग लीजिए। माफी मांगने से अपने भगवान से माफी मांग लीजिए, घर बैठे उनसे माफी मांग लीजिए। अब मैं सोचती हूँ ना कि भाई मैंने किसी को कुछ उल्टा तो नहीं बोला, किसी को कुछ ऐसा तो नहीं बोला, अब अगर बोला भी होगा जाने अनजाने में तो सोने से पहले मैं ज़रूर ये प्रार्थना करती हूँ कि भूल चूक माफ़ करना प्रभु, बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो जो हमारी लाइफ को बेहतर करने के टिप्स है ना, जो खुशी की जो चाबी है वो हमारे ही हाथ में है, है ना। तो ज़िंदगी एंजॉय कीजिए, अच्छे कर्म करते रहिए और जैसी <coughs> जैसी अपनी लाइफ को बनाना चाहते हैं, जैसा चाहते हैं कि आपकी लाइफ हो, वैसा ही सोच लीजिए। आप चाहते हो कि आपके पास चार पहिए वाली गाड़ी हो, आप चाहते हो कि आपके पास ये वाली गाड़ी हो, ऐसा घर हो, ऐसी चीजें हो, तो सोचिए ना, सोचने में क्या जाता है, क्या जाता है। कर्म तो हम कर ही रहे हैं, अब ये नहीं कि केवल सोचते रहो और कर्म ना करो, तो ऐसे तो कुछ नहीं होने वाला। मेहनत कीजिए और सोचिए, वो चीज़ अपने दिमाग में डाल लीजिए कि हाँ हमारी ज़िंदगी को हमें इस तरीके से करनी है, मुझे मेरी लाइफ में ये चाहिए, ये नहीं चाहिए, मतलब जो भी चाहिए ना वो दिमाग में बिठा लीजिए उसकी चित्र जो है, और कर्म करते रहिए। जब आपका कर्म मिलेगी, जब आपका कर्म मिलेगा, आपकी मेहनत मिलेगी और योग बनेगा, तो वो चीज़ आपको ज़रूर से मिलेगी। मैं तो बहुत स्ट्रांग बिलीव करती हूँ इन चीज़ों पर। तो दोस्तों, अगर आप मेरी वीडियो पे फर्स्ट टाइम आए हो और आपको भी कर्म का खेल का ज्ञान नहीं है और मेरी वीडियो से पता लगा है, तो आज से ही अपने ऊपर काम करना स्टार्ट कर दीजिए और अपने बैंक बैलेंस में बहुत सारे अच्छे अच्छे कर्म इकट्ठा करना स्टार्ट कर दीजिए। अच्छा बोलिए, स्माइल रखिए चेहरे पर, ताकि आपके पास जो लोग आए ना उनके चेहरे पर भी स्माइल आ जाए आपकी स्माइल देखकर। कितनी भी प्रॉब्लम हो उनकी लाइफ में, आपके पास खड़े हो ना तो उनको अच्छा लगे, उनको पॉजिटिव पॉजिटिविटी का एहसास हो, उनको लगे कि हाँ भाई यहाँ आता हूँ ना तो कुछ तो बात है। तो ऐसी अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप कीजिए, है ना। कर्म अच्छे करिए, रखिए अपने। कर्मा का खेल बहुत तगड़ा होता है दोस्तों, बहुत बहुत तगड़ा। तो जो हमारी लाइफ के डिसीजन होते हैं ना, वो हमारे कर्म हमसे लेवा देते हैं, हमारी बुद्धि हमसे लेवा देती है, क्योंकि हमारा कर्म योग सब कुछ मिलके ना हमारी बुद्धि को फेर देते हैं और बहुत सारे डिसीजन हम हम अपनी लाइफ के ऐसे ले लेते हैं जो कि हमको नहीं लेने होते। ऐसा हो, होता है नॉर्मली, मेरे साथ ऐसा हुआ है कि अरे मैंने मुझे तो ये करनी ही नहीं थी ये चीज़ में, ये काम ये मैं कैसे करके आ गई, ये मुझसे कैसे हो गया, मेरी बुद्धि को क्या हो गया था उस समय, मैं कैसे बोल गई, मैं कैसे अपनी मम्मी से ये बोल गई या अपने पापा से या अपने घर में ऐसे मैं कैसे बोल सकती हूँ, मैं तो ऐसी नहीं हूँ। तो वो सब कुछ हमारे कर्म हमसे करा देते हैं, क्योंकि हमने ऐसे ही कर्म किए होते हैं, है ना। अच्छे कर्म करोगे तो आपकी जो है जिंदगी बहुत सही ट्रैक पे जाएगी।
आई होप दोस्तों आप मेरी बातों से सहमत होंगे और कर्मों के खेल को समझ गए होंगे। तो जो भी देखिए, जो भी मेरे चैनल पर आज फर्स्ट टाइम जिसने भी विजिट किया होगा ना, वो डेफिनेटली कर्मों पर बिलीव करता होगा, भगवान पर बिलीव करता होगा, अपनी लाइफ को बेहतर करने की कोशिश कर रहा होगा और लाइफ चेंजिंग पर बिलीव कर रहा होगा, जैसे मैं करती हूँ, है ना। Age is just a number, कहीं से भी जिंदगी शुरू की जा सकती है। तो कर्म को समझिए, काम कीजिए, अच्छी सोच रखिए, खुश रखिए, भगवान का थैंक यू करते रहिए और जो भी चीज़ें हमारी लाइफ में हो चुकी हैं वहाँ उन पर उन पर काम ना करके आगे जो हम लाइफ में कर चाहते हैं, जो जैसा बनना चाहते हैं, उस पर फोकस कीजिए। क्योंकि जो हो चुका है वो वो तो कोई नहीं बदल सकता, लेकिन जो होने वाला है या जो हम कर रहे हैं, होने वाले का भी हमें नहीं पता, लेकिन जो हम कर रहे हैं, जो कर रहे हैं उससे हमारा फ्यूचर जरूर प्रभावित होता है और वैसा ही बनेगा। तो क्यों ना दोस्तों अपना आज सुधारें, अपने कर्म अच्छे करें, भगवान का थैंक यू बोलें और खुश रहे लाइफ में। वीडियो अच्छी लगी हो और मेरी बातों से सहमत हो तो एक लाइक और एक कमेंट करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और हमेशा बोलते रहिए thank you universe, thank you God. तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ नई वीडियो में। जब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।